वेलकम बैक्तु स्टडी विद इप यूट्यूटीब चैनल आज का ये वीडियो डियवी क्लास एट इस्टुरेंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉड़न्स होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को ये बताने वाला हूं कि आपके मैथमेटिक्स ब दूसरे में चैप्टर 6-10 बता दिया है इकॉन कॉन से कोशन उन चैप्टर से इंपॉर्टेंट है ये आप लोगों ने वीडियो को नहीं देखा है और दिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक दिया गया है जहां पर आपको ऐसे ही वीडियो देखने को मिलेंगे जबके बोट आपको बहुत जड़ा मदल करेगा तो यह पॉसिबल हो सकते आप लोग प्लेश्ट पर ज़रूर विजट कीज़ेगा तो कि आप एक वर वहां जाएंगे तो आपको वहां में बहुत सारे हैल्फुल कंटेंट मिलेंगे जैसे कि प्रिवेस एक्ट्र कोश्ट्र चैप्टर नोट्स तब लोग इस प्लेश्ट पर ज़रूर विजट कीज़ेगा अब काईस देखिए हम लोग ने चैप्टर वन तूफाइव और इंपॉर्टेंट है और कौन से नहीं है या पर कौन से मोडिलेटर जिनके एक्जाम में आने के चांसे नहीं है और किसके ज्यादा है व यह बहुत इंपॉर्टेंट आपके जाता है और यहां तक इसका सॉलुशन को जरूर से जाता है तो यह ज़रूरी है क्या होता है अब देखिए यहां पर लोग को नोट करके एक फॉर्मूला रिया रहे यह फॉर्मूला बिल्कुल आपको याद होना चाहिए ओके आप लो अरफ लोग को बिल्कुल याद कर के रख लीजेगा ओके यहां पर दिखे एक्जाम्पल नमबर टूर अब हम लोग देखते हैं वकषित वन को देखिए वकषित करना को सबस्क्राइब कोशन इसे इस्वाइब लिए अपने पीछे चाहिए पर पेंटा बन करना है तो यहा तो कि अब देखे इसमें क्या है न यह फॉर्मुला मैंने इपको बताया था और पीछ ए फॉर्मूला मैं आपको बताया था कि बहुत ज़ादा इंपोर्ण है उसे पे बेस लिए कोशियां से यहां पर जितने भी साइस दिया किसे नाइन है 22 है तो यहां पर n के चिकार इसे आप लोग पूट कीजेगा तो आपके बस क्या आएगा इंटेर एंगल का सम आएगा किसी भी पॉलिगॉन के लिए नमबर आफ साइट आपके दिया गया है तो यहाँ पर 22 साइट सब्सक्राइब यह दोनों बहुत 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 इंपोर्टन है अब यहाँ पर इच एंगल सकते इसके श guests कितने बाद किया कि होगा को मैं आपको कुछ इंंपार्न कोपिक्स ज्यादा होना चाहिए क्यों कैjest कुछ प्रिवेजर को ऐनलाईज करता हूं देखता Suzู आपको कोश्यंस बताता हूं कि हां ये कोश्यंस आ सकते हैं जैसे पिछ लिदोस में पूछ प्रूव भी दिया रहा है इस प्रूफ निकालना है ऐसे ख्वेस्ट इग्जामिनेशन में आहें अपको दिखा नहीं आप देखिए यह Q2 6 है आपको देखे और चार एंगल में आएगा आप देखिए यहाप पर फिक्त एंगल आपको फिक्त की है अभी आप लोग एक्समी आखना फाइंद की थे और वैसे आप लोग चार एंगल देद हैं पें पेंटार आपको अगल करना है जैने आप लोग निकालने होंगे जैने अपर प्रप्रपर्टी आपको प्रपर्टों यह पर चाहिए आपको प्रप्रप्र जों करना आपको इंगल करना है तो यह कोशिण बहुत दोने इंपोर्टेंट और प्रिए सब्सक्राइब कर लिए अब इस वरक्षेटर के कुछ को देख लेते हैं तो यहां पर देखिए आपको ट्रापेजियम दिया गया है जोने पीक्यू पैलल ऐसाथ है एंगल पी 30 डिग्री है एंगल क्यू जो है वह 50 डिग्री आपक बहुत जरुबर्ण को जरुद कर लिए और यहां पर रॉंबर्ट को को जाता है और कि और नाइन बहुत जरुबर्ण हो जाता है वह श्कू आपको बता रहा हो कि आपके इस प्रकार के questions देखने को मिल सकते हैं क्योंकि इन questions का आने का chances बहुत ज्यादा है इस प्रकार के questions को जरूर करके जाहिएगा अब वक्षी ठीक है कुछ questions को देख लेते हैं देखें वक्षी 3 में आपका question number 2 बहुत important है उसके साथ question 6 and question 7 बहुत important and question 4 and 5 जो है वह basic से questions को concurrency प्रूफ करना होगा जो कि आप 7th class में पढ़के आए हैं तो ऐसे questions आपके examination में आ सकते हैं आए भी है ओके तो आप लोग क्या करिएगा इन questions को कर लिजेगा अब हम लोग देखते हैं बिलेंटीजर पर कुछ questions को रिबात करें तो question number 3 हाँ भी important हो जाता है question 4 and question 5 तीनों questions बहुत रहे important है तो आप लोग इन तीनों questions को जरूर सरूर कर लीजेगा यहां पर देखें हो से question आया है यहां पर इसलिए मैंने टिकर के पहले भी रखा था ओके तो हो सरी question को भी जरूर सरूर कर लीजेगा इसका question number two are possible हो सके आप लोग जरूर सरूर कर लीजेगा enrichment questions mainly इस chapter से नहीं पूछी जाते हैं अब हम लोग construction of quarrelators पर बेस कुछ questions को देख लेते हैं जिसमें आप लोगों को एक quarrelator construct करना पड़ता है सबसे परदा कैसे बात करें guys तो सबसे परदे आप लोगो construction करना होता है किसी quadrilateral का जिसमें आपको चार साइस और एक डियाग्नास दिये जाते हैं इससे आप लोग example one कर लेजेगा and basically मैं बात करूं तो आप लोग इस chapter से सारे questions को कीजेगा बीना किसी भी questions को skip किये वे आपको करने हैं जिसमें की question no.1 and question no.6 आप लोग important mark कर लिए क्योंकि आ सकते हैं आपके examination में आप दो आपको करना पड़ेगा तो इसमें सबसे पर हैं आप लोगों को ध्यान में रखना है कि वक्षिर त्री से जो basic questions आ सकते हैं आपके examination में जाला chances से आने के question 1 का 1 and question 1 का 4 उसके साथ साथ हैं बात करें तो question 2 का 2 आ सकता है question 2 का 1 3 & 5 यह तीनों questions बहुत जड़ा important है तो इन तीनों questions को जड़ूर किजिएगा अच्छे से जहांदेगे किजिएगा अब यहां पर देखिए अब आप जब पिछे वारे questions को करेंगे ब्रेंट रिए के सारे questions होई जाएंगे बट यहां बात यहां भी तीनों questions बहुत जड़ा important है इन तीनों questions को आप लोग जड़ूर कर लीजिएगा okay horse भी चेप्टर से आया है या आपके examination में आ सकता है तो horse का question 2 & 1 कर लेजिएगा question 1 & 4 यहां पर important हो जाता है question 1 & 5 क्योंकि यहां पर इस प्रकार के questions जाला पूछे जाते हैं जरूरी है कि आप लोग इस प्रकार के questions को जरूर सरूर करके जाए question 5 & 4 & 5 are very important so mark it okay आप लोग इसे mark कर लीजिएगा क्योंकि बहुत जड़ा important है अब यहां पर देखिए आप लोग को example number 7 करके जाना है क्योंकि यह सब जो questions है आपके examination में example से दिये जाते हैं example 5,6 & 7 आप लोग जरूर कर लीजिएगा अब यह जिम लोग बात कर लेश्य वक्षिट 2 की तो वक्षिट 2 में question 1,2 & 5 यह तीनों के questions बहुत जड़ा important है question 1,2 & 5 अब यहां पर value-based questions आ सकता है अब नहीं भी आ सकता है ति तब चाहिए तो value-based questions को कर लेज़ेगा ताइम नहीं लगेगा आप लोगों का अब यहां ब्रेंटीजर में बात करें तो वनमार्क के questions में आ सकता है question C & question D okay तो आप लोग इन दोनों questions को जरूर सरूर करके रखिएगा आपको बहुत जड़ा मदद मिलेगी ओके लोग नेक्स्ट बात करें तो यह बहुत बहुत इंपॉर्टन हो जाता है तो कैसे आपको बता दूँ किजिए आप मुझे और भी support चाहते हैं जैसे कि extra questions हो गाएं notes हो गाएं किसी भी materials के PDF हो गाएं तो आप लोग में में चैनल का membership join कर सकते हैं membership join करने का price में ज्यादा नहीं रखा है membership का price बहुत ही low है यदि आप चाहें तो इसलिए आप उसे effort कर सकते हैं ओके आपको membership join करने बहुत ज़्यदा फाइदा होगा जैसे कि आपको previous questions के PDF मिल जाएंगे जो भी materials में आपको दे रहा हूँ उसकी PDF मिल जाएंगे मैंने मैंत के सारे chapters के extra questions members को provide करवा दिये हैं यदि आप भी उन सारे extra questions को चाहते हैं तो आपको मेरे membership join करना पड़ेगा membership का link आपको description पर दिया गया है तो आप चाहें यदि आप effort कर सकते हैं तो आपको membership को ज़रूर कीजिए आपको membership join करने से बहुत ज़रा फाइदा होगा तो कि मैं आपको extra questions देता हूं हर एक chapter से ओक चाहें वह किसी subject का हो तो आप चाहें तो membership को join कर सकते हैं अब लोग menstruation chapter के कुछ examples को रेख लेते हैं तो यहां पर एक question number two question number three question number five question number six त्यारों को बहुत अब इसके साथ यह पहला साथ जो होता है आपको बहुत कर सकता है ऑगे तो question बहुत important है और मैंसुलेशन topic ही बहुत ज़रे important होता मैं सारे questions बहुत ज़रे important होते हैं बाद मैं आपको कुछ ऐसे questions बता रहा हूं जो previous questions में आए हैं और आगे भी आ सकते हैं वागे बहुत सारे questions को repeat करता है आप लोग प्रिवेशन को ज़रूर कर लिजेगा अब इस देखिए इस प्रेकार के questions आए हैं मैंने आपको यह जैसे कि question में 10 देखिए यहां पर क्या दिया गया तो पर पेजिया गया कोशन बिल्कुल सेम है वही process कोशन सॉल्व होगा वो कि आप लोग एंसर कमेंट करके बताएगा कि आपका अंसर कितना आया आपका अंसर सही होगा तो मैं आपका कमेंट को पिन करूंगा ओके आगे देख लेते हैं आगे कौन-कौन से examples और कौन-कौन से questions बहुत जड़ा important है तो यहां पर आप लोग को यह सब जड़ा important है नहीं जड़ी पॉस्टिबर आपको क्यूब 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 करके रख दिया है यह चारों को प्लोग कर लोग कर लिए करकर नहीं दिखा रहा हूं अब यह दिन लोग नेक्स बात करें चलेंडर की बारी आ गई है चलेंडर को अप लोग को अब देखने को मिलेंगे आपके examination में आपके questions आए हैं या फिर आपके examination में आ सकते हैं जो कि important है तो यहां पर देखिए example 10 बहुत जड़ा important है उसके साथ आप example 11 यह दोनों questions बहुत जड़ा important है okay and हो सकता है किस पर आपके examination में आ जाएं आप देखिए वक्षित 4 के कुछ questions मैं आपको बता देता हूं लेकिस सबसे बेसिक कोशन कर्व सब्सक्राइब करना तोड़ सब्सक्राइब करना जिसका हाइट और बेस आपको दिया गया है तो यह सब सब आप लोग कर लिएगा क्यों कि दिनों questions बहुत जड़ा important है अब आप देखिए यहां पर आप लोग को क्या दिया क्या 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 प्रक्राइब करना पड़ेगा okay आपको इसका क्या बहुत प्रोसीड करना पड़ेगा उसके बाद ही आपका तो question 10-11 भी बहुत जड़ा important है overall यह पूरा चैप्टर में आपको जैसा पहले बताया कि पूरा चैप्टर ही important है बर कोई important questions जो आपके previous examination में आए हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ okay अब आपका question आगया volume of cube and cuboid okay उसके बाद आपको मिलेगा volume of right circular cylinder उसके साथ बहुत जड़ा important है उसके साथ इसके questions की बात करें तो question 4-5 दोनों बहुत important है and basic में question number 1 okay क्यूब को join किया जाता है और ऐसे questions आपको class 3 में भी देखने को मिलेंगे okay इसलिए अच्छे सा भी menstruation को पढ़ेंगे तो आपको आगे आने वाज़े समय भी बहुत ज़्यादा help मिलेगी यहां पर question 8-9 भी बहुत ज़्यादा important है तिन दोनों questions को आप लोग ज़रूर ज़रूर कर लिजेंगा अब यहां पर हम लोग volume related questions देख लेते हैं जो कि cylinder पर बेस्ट होंगे अब देखें इस यहां पर आपका example number 16 बहुत ज़्यादा important है क्योंकि आपका यह question आ चुका है आप बोल्ट examination में मैं आपको दिखा रहा हूं देखें यहां पर क्या दिया गया है यहां पर स्यूंद्र कर दिया गया और यहां पर क्या है बस यहां पर को एड किया गया है बागी पूरा का पूरा question सेम है इसका आंसर भी बिल्कुल सेम आएगा इस तो एक्जाम्पल से भी आपको question दिये जाते हैं यह मैंने प्रूफ कर दिया ओके तो बिल्कुल भी question को नेगलेट मत कीजिएगा जितना हो सकते examples हो चाहिए को भी question सो जहां से आपको question मिल रहा हो उस question को solve कीजिए हो सकता है उस प्रगार के questions आपके examination में आ जाएं ओके तो हाई chances यह है कि आपको easy question देखने को मिलेगा जाओकि मैंने आपको syllabus में बताया था कि आपको easy questions दिये question number six यह तिनों questions बहुत जड़ा important है उसके साथ-साथ question number seven ओके और यह नेक्स्ट बात करें question number eight and ten eight and eleven sorry eight and ten ने eight and eleven यह दोनों questions बहुत की जाता है important है तो आप लोग इन दोनों questions को जरूर सरूर कर लिजेगा आपको यह पूरा वक्षित आप लोग कीजिएगा आप लोग आगे आने वाले सारे questions को कर लिजेगा तो आपके examination में आ चुका है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं okay तो यह पूरा आप लोग कीजिएगा आप लोग बिल्कुल भी छोड़िएगा मत क्योंकि यह सब marks उठाने वाले चैप्टर से आप इसली से उठा सकते है marks क हो ओके अब यह दिन लोग नेक्स्ट बात प्रेश्मेंट यहां पर आपका brain teacher में question 4 question number 7 and question number 6 जोने इंप्टेंट है उसके साथ साथ question number 9 यह question very very important इसे तह मार्क कर लिजिए आपके examination में और आपके examination में उसके साथ इस परकार की question सभी आप करके आएं थिक्नेस वाला इसे फिर भी मार्क कर लिजिए आज सकते आपके examination में बस यहां पर values को change कर दिया जाए या फिर यह question उठाके दे दिया जाए ठीक है अब देखिए question 11 and 12 यह दोनों questions को भी आप लोग जरूर जरूर कर लिजगा question ओके horse आया है तो horse का question two and one important है इसे के साथ मोश्ट इंपॉर्टन चैप्टाइशन अब हम लोग chapter 15 statistics and probability पर देखते हैं कि उनमें से कौन-कौन से questions बहुत ज़्यादा important है उसके साथ साथ दें लों next बात करेंशनेंट तो example number four यह भी बहुत ज़्याद इंपॉर्टन इसमापको histogram बनाना होगा okay and कभी-कभी आपको histogram related questions दिये जाते हैं और आप से बार्ग्राप टापको दिया जाता है वाइस इन डे बाइदा इस्वेंट सफ क्लास दूइंग होड़ेज ओके अब यदि देखें आप यह दिम वक्षित की बात करेंशन तो वक्षित में आपका question अब पाई चार्ट में आपको पूछेगा है जोगी प्लेंग कार्ण होते हैं डाइस पर डिपेंट होते हैं ओके तो यहां पर एक्जांपल नंबर 7 बहुत हो जाता है उसके साथ नंबर 8 मैं आपको दिखाऊंगा कुछ questions को की probability पे आए हैं यहां पर आपको चेंज करके दिया गया लिए दिस्क्रिप्शन पर आप चाहिए तो जोएंट कर सकते हैं अब दीकिए नमेर 2 इन दोनों को ज़रूर ज़रूर कर लिए गांगे यहां पर आप लोग तीनों का आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में जो भी पहले कमेंट करेंगा तो आप लोग इसका आंसर जल्दी से कमेंट करके को च्मिशन आप लोगों को इन इस प्रकार को आते हैं तभी मैं आपको बता रहा हूं मैं बहुत ताइम जगा के नलाइस किया है तभी मैं आपको बता पा रहा हूं से आप लोग आसे इसे को ज़रूर कर लोग कर लिए गा वोके लोग नेक्स बात करें रोटेशनल सिमेट्री तो बेसिकली रोटेशनल सिमेट्री चैप्टर उतना जड़ा मार्स नहीं करता है बर इससे बिए नहीं बता पांगों कि कौन सा बहुत ज़्यां इंपार्टन्ट है तो कि दो मार्स का कुछ भी आ सकता ह है यह सकते हैं तो आप लोग को जरूर सिरुर कर लिजिएगा अब दोटे से आपको करना तो आपके जरूर कीजिए लिएर ma करते हैं यह सब करना पांगों लोग लोग यहां बहुत जड़त हैं यहां यहां पर और बग्या इसब है और प्रकार के यह दिया तिया जाते हैं ति को जरूर कीजिए का मैंब 않아 करने के तो अलग था ओके यह दो कोश्ण पर बढ़ है यह अलग है दोनों पर आया है कभी आपको मैथमेटिक्स वर्ट दे दिया जाएगा आप से कोश्ण पूछ जाएगा तो यह आप ऐसे को करे रहेंगे तो आप लोग इसली कर पाएंगे ओके इसली के साथ हमने हमने पूरे मैथ मैथ बुक को त्री विडियों में कवर अप पर लिया है पहले में चैटर 1-5 दूसरे में चल्ड़ 6-10 तो इसली के साथ मैंने आपको पूरी मैथ बुक का बता दिया कौन-कौन से कोश्ण बहुत ज़दा इंपॉर्टेंट है यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है लाइक कर दीजेंगा यदि इस वीडियो को अपने फ्रेंट्स के साथ कास्में चैट अधिक सब्सक्राइब करके और प्रिस करें शबर करें तो कि मैं आपके लिए ऐसी लाता हूँ इस विडियों को इस सड़ी शेर किजएगा आप लोग नीजे डेस्क्रिप्शन पर दिएगा लिंक से इस प्रेश्ल पेरीश पर जरूर विज़ीट किजएगा क्यों कि इस प्रेशल प्रेश्लिश में जाने के वद्थ आपको बहुत ज़्याप पाइदा होगा यदि पॉसि